ओम नमः शिवाय दोस्तों। दोस्तों, सावन के महीने में अगर घर में आप ये पांच चीजों में से एक भी चीज ले आते हैं तो घर की दुख, दरिद्रता, अशांति सभी दूर हो जाती है। पैसों की कभी कोई कमी नहीं रहती। परिवार में प्रेम बढ़ता है, पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है, सारे कार्य सिद्ध होने लग जाते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में सावन का महीना भगवान शिव जी को अति प्रिय माना जाता है। भगवान भोलेनाथ की भक्ति का महीना माना गया है। भोले बाबा को समर्पित है। इस महीने में उनकी आराधना की जाती है। साथ ही इस महीने में पड़ने वाले सोमवार के दिन व्रत रखा जाता है। मान्यता है सावन के सोमवार का व्रत रखने, भगवान शिव जी की पूजा अर्चना करने से सभी मनोकामना पूरी हो जाती है। वही शास्त्रों में कुछ वस्तुओं का जिक्र है जो भोलेनाथ को अति प्रिय हैं। इन चीजों को सावन के महीने में घर ले आते हैं तो भोलेनाथ की कृपा बरसती है। आइए जानते हैं सावन में कौन कौन सी चीजें भगवान शिव को प्रिय हैं। सबसे पहला दोस्तों त्रिशूल। त्रिशूल को तीनों देवता ब्रह्मा, विष्णु, महेश और तीनों लोकों का प्रतीक माना गया है। भोलेनाथ हमेशा इसे अपने हाथ में रखते हैं। त्रिशूल को घर में रखना बेहद शुभ माना जाता है। मान्यता है सावन में विधि विधान से त्रिशूल की पूजा करने से कभी किसी चीज की कमी नहीं रहती। भगवान शिव जी की कृपा के द्वारा परिवार में सुख शांति बनी रहती है। इसके अलावा नकारात्मक शक्तियां भी प्रवेश नहीं करती हैं। इसलिए त्रिशूल घर में आकाशीय परेशानी और बिजली से बचाता है। दोस्तों, दूसरा है रुद्राक्ष। धार्मिक मान्यता है कि रुद्राक्ष में सब भगवान शिव जी का वास होता है। सावन में शुभ मुहूर्त में रुद्राक्ष घर में ला करके इसे रख लेते हैं या रुद्राक्ष धारण करते हैं, तरक्की के रास्ते खुल जाते हैं। साथ ही इसकी माला धारण करने से समस्त बीमारियों का नाश होता है। घर में रुद्राक्ष रखने से पॉजिटिविटी आती है। नियम के अनुसार रुद्राक्ष दान करना चाहिए। रुद्राक्ष दान करने वालों को सात्विक भोजन करना चाहिए, तामसी भोजन त्याग देना चाहिए। दोस्तों, अगली जो वस्तु है वो है भस्म। भगवान भोलेनाथ को भस्म लगाई जाती है। सावन के महीने में किसी भी सोमवार को शिव जी के मंदिर में जाएं, भगवान शिव जी को भस्म चढ़ा करके या पहले से चढ़ी हुई भस्म लेकर के आ जाएं। उसे छोटी सी चांदी या तांबे की डिब्बी में या लाल कपड़े में बांध करके सावन के महीने में अपने पूजा स्थल घर के मंदिर में रख दें। फिर कुछ दिनों के बाद में उसे तिजोरी में रख दें तो हमेशा आपके परिवार में तरक्की होगी। तिजोरी में पैसे की कभी कोई कमी नहीं होगी। उस भस्म का टीका माथे पर लगाने से नकारात्मक ऊर्जा शांत हो जाती है।
दोस्तों, अगला है गंगा जल। सावन के महीने में कांवड़ यात्रा शुरू हो जाती है। शिव भक्त लंबी यात्रा करके गंगा नदी से जल भरकर खिलाते हैं, शिवलिंग पर अर्पित करते हैं। मान्यता इससे महादेव प्रसन्न हो जाते हैं, भक्तों को आशीर्वाद देते हैं। ऐसे में अगर आप सोमवार को गंगा जल लाकर के घर के पूजा स्थल में रख दें, इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी, आर्थिक रूप से संपन्न हो जाएंगे। दोस्तों, अगला है डमरू। भोलेनाथ को डमरू बहुत प्रिय है। मान्यता है घर में डमरू रखने से कुछ भी अनिष्ट नहीं होता। डमरू की आवाज घर के वातावरण को तनाव से मुक्त कर देती है। सावन में रोजाना घर पर डमरू बजा करके भगवान शिव जी की आराधना की जाए तो भोलेनाथ प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, सावन के महीने में इन वस्तुओं को लाकर के घर में रखें तो सभी प्रकार की सुख समृद्धि का वास होगा। दोस्तों, आप इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय हर हर महादेव अवश्य लिखें। ओम नमः शिवाय। ओम नमः।